नमस्कार, आप देख रहे हैं Patna News चौबीस Live. खबर गंडक पार के मधुबनी प्रखंड क्षेत्र की है, जहां गंडक नदी में जलस्तर बढ़ने से नदी किनारे बने अस्टौट पर कटाव का खतरा मंडराने लगा है। वहीं पानी के तेज बहाव के कारण रंगलही और गदियानी टोला गांव के बीच किनारों पर तेजी से कटाव जारी है, जिससे स्थानीय लोगों में दहशत फैल गया है। जिस प्रकार से कटाव हो रहा है उसे देखकर लोगों को तटबंध कटने की चिंता सताने लगी है। जबकि सोमवार को कटाव स्थल पर सैकड़ों की संख्या में स्थानीय लोग पहुंचकर कटाव निरोधी कार्य में अनियमितता बरतने का आरोप लगाया है। लोगों का कहना है कि जिस प्रकार विभाग द्वारा कटाव निरोधी कार्य किया जा रहा है, उससे शीघ्र ही नदी किनारे बने स्टॉड उसके बाद मुख्य तटबंध पर कटाव हो सकता है, जो ग्रामीणों के लिए काफी चिंता का विषय है। वहीं ग्रामीणों का यह भी आरोप है कि विभाग आपदा में अवसर का लाभ लेने में लगी है, जिससे सभी बोरियों में बालू की जगह मिट्टी भरकर नदी किनारे कटाव रोकने के लिए फेंका जा रहा है, जिसे नदी अपने तेज बहाव के साथ बहा ले जा रही है। केवल इस आपदा में लूटपाट किया जा रहा है। स्थानीय लोगों ने विभाग के बड़े अधिकारियों से जांच कराने की मांग किया है, साथ ही बोल्डर से पक्के बांध निर्माण की मांग किया है। वहीं मौके पर उपस्थित विभाग के जे ई एग्जीक्यूटिव का कहना है कि स्थानीय लोगों को कटाव से डरने की जरूरत नहीं है, विभाग इस पर लगातार अपना काम करने में जुटा हुआ है। अब देखना होगा कि विभाग द्वारा कराए जा रहे कटाव निरोधी कार्य से नदी के कटाव को कितना रोक पाती है या ठेकेदारों की मिलीभगत की भेंट चढ़ जाएगी।
समस्या मेरा यही है कि हम जब गए वहाँ पे जो गदियानी टोला के सामने जो नोज है, ठोकर नहीं उसे कहा जाता, नोज कहा जाता है, उस नोज पे हम जब गए तो देखे वहाँ लेबर बैठे लोग थे। तो हम पूछे कि आप लोग काहे बैठे हैं, कटाव ज़्यादा है। तो लोग बोले कि यहाँ पे जाली नहीं है। तो हम कहे जाली आपको लोग कौन विभाग से कौन दे रहा है जाली? तो बोले कि जाली दे रहा है एस डी ओ साहब। तो एस डी ओ साहब से यहाँ इस ठोकर पे हम आए और पूछे कि सर आपका फ़ोन लाया कि जाली कहाँ है? तो बोले कि जाली मेरे पास नहीं, तीन जाली था और तीन जाली बोले भर के आप लोग बंद कर दीजिए, कटाव हो रहा है होने दीजिए, ठीक ना। तो वो बोले कि हम आके पूछे यहाँ पे, तो यहाँ पे जो लोग उनके मुंशी हैं तो बोले कि अभी जाली आ रहा है। तो जाली कहाँ से आ रहा है? सेमरबारी से। मान लीजिए कटिया कटाव लगा है रंगलई और गदियानी में, तो जाली मंगाएंगे वो ठकरा से जाली आएगा तब तक कट नहीं जाएगा।
अच्छा ये बताइए, अभी कटाव जो हो रहा है, कटाव तेज है, अभी कितना कटाव हो चुका है?
बहुत तेज है। हाँ जी, अभी बहुत लगभग यहाँ से कल हम आए थे तो यहाँ आप कैमरा दिखाना चाहेंगे वहाँ से घुमा के जो पब्लिक है वहाँ पे, तो ये कल आए थे तो यहाँ तक ज़मीन था इनका, और ये ज़मीन जो जो किसी का हो माने यहाँ तक था, मगर ज़मीन उनका कट गया है। मगर जो भी ज़मीन बचा है, ये गन्ना बचा है और गन्ना कट जाएगा तो ये ठोकर कटने में पाँच मिनट नहीं लगेगा। और ठोकर जब कट जाएगा, जब ठोकर कट जाएगा तो पूरा मधुबनी पानी लबालब, वाल्मीकि नगर विधानसभा पानी लबालब हो जाएगा।
अभी अभी बचाव के दिशा में क्या काम किया जा रहा
बचाव के दिशा में हम यही कह रहे हैं गवर्नमेंट से जाए या आप गवर्नमेंट यही कह रही है कि बोरा भरिए, जाली भरिए, जो भी भरिए, उससे नदी मान नहीं रही है।
है? क्या कर रही है अभी? बोरा में क्या भरना है?
बोरा में बालू भरना है, मिट्टी भर रहे हैं, जी, हम मिट्टी भर रहे हैं ये लोग, मिट्टी हम आपको दिखा सकते हैं, चलिए वहाँ पे केवल मिट्टी है, बालू नहीं है,
मिट्टी वो हमने देखा है गुणवत्तापूर्ण काम यहाँ पर नहीं हो रहा है।
नहीं हो रहा है। मैं सुरक्षा से काम नहीं हो यहाँ पे हो रहा है। हाँ
ऐसा आपको लगता है कि जिस तरह से काम हो रहा है उस हिसाब से अगर काम हो तो कटाव होने में कोई
हाँ नहीं, जिस हिसाब से काम हो रहा है उस हिसाब से बांध तोड़ने में कोई टाइम नहीं लगेगा।
कोई टाइम नहीं लगेगा।
हाँ, कोई टाइम नहीं। कल ही लोग काम करा यहाँ तक, नदी आ गई यहाँ तक, आज काम करा रहे हैं, नदी पहुँचेगी परसों वहाँ तक गाछ के पास।
मतलब काम चला है और कटाव भी।
हाँ, कटाव तुरंत हो रहा है।
विभाग से, सरकार से क्या कहेंगे आप?
सरकार से यही कहेंगे, जो जो जल संसाधन मंत्री है उनसे यही कहेंगे कि आपसे रिक्वेस्ट इतना ही है कि आप यहाँ बोल्डर के काम कराइए, बोरा से नदी नहीं मानेगी, बोरा से काम कराइए। और जो भी कह रहे हैं, जो भी बोरा से काम हो रहा है सुरक्षित हो।
ठीक, आपका नाम क्या है?
अभय सिंह मेरा नाम है, घर यहीं गदियानी में है।
घर जो कटाव हो रहा है कौन सा क्षेत्र है?
ये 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 आधा आता है रंगलई में और ये आधा आता है गदियानी में।
जाली में अथी इसी बैग भर करके दिया जा रहा है।
बैग जो
B
इसी बैग में
भरा, आप मत पूछिए।
R B R carat B R carat
जो बैग भरी जा रही है उसमें क्या भरना है सर? मिट्टी के बालू,
मिट्टी की बालू, मिट्टी भरा रहा है।
बालू भरना है।
उसमें तो बालू नहीं दिख रहा है।
इसमें तो मिट्टी भी दिखाई दे रहा है
ना बालू दिखाई दे रहा है,
चलिए आपको दिखा रहे हैं, नहीं
नहीं, जो
बाल बालू
चलिए दिखा दे रहे हैं आपको हम।
जो बोरी यहाँ पर दिख रहा है उसमें मिट्टी का दिख रहा है तौर पर
अंश हो सकता है, ऐसा नहीं,
लेकिन अभी सर जिस प्रकार से कटाव की स्पीड है उस हिसाब से तो बचाव कार्य नहीं किया जा रहा है।
बचाव कार्य ही किया जा रहा है।
जैसे यहाँ के स्थानीय लोगों का कहना है कि जिस प्रकार से कटाव हो रही है, कल कटाव यहाँ पर था, आज वहाँ पर चला गया,
कहाँ आप कर रहे हैं? कल यहाँ तक था दरिया, खेत उनका जो जो भी का खेत हो यहाँ तक था, मगर खेत
जैसे आगे आगे हम
स्पीड भी है।
उसका बहुत पीछे चला गया।
लोग अस्पर के अथी के फिर अथी में है कि अस्पर से उधर में हम लोग धीरे धीरे बढ़े हैं।
तो आई बोरी से बचा लेंगे आप इसको, तटबंध को बचा लेंगे?
सर। काम बहुत।
यही प्रावधान है, बोरिए हम लोग का बताता है सर।
आप सरकार है कि बिहार गवर्नमेंट बाल बोल्डर बंद कर दिया है,
इस विशेष
एक मिनट रुकिए
कहाँ बोल्डर बंद किया आप हमसे पूछिए ना।
विशेष विशेष जानकारी के लिए ऊपर सर लोग हैं, उन लोग से बात
हाँ,
आप
कर लिया जाए।
आपका नाम क्या है?
अरुण कुमार जी।
आप जेई हैं।
हम।
पिचिंग के लिए यहाँ के लोग मांग कर रहे हैं कि बोल्डर पिचिंग होगा तो अस्थायी रूप से कटाव रुक जाएगा, नहीं तो जो तटबंध है वो कट जाएगा।
बोल्डर के प्रस्ताव जो है ये तो अब अक्टूबर के बाद बनता है। इसमें ये टीम आती है,
जी
अभी से अभी सब नहीं बन रहा है।
टीम जो डिसाइड करेगी।
जी
एल डब्ल्यू एल से
अभी बोल्डर का काम नहीं,
हम्म हम्म
काम कराने के लिए हम लोग प्रस्ताव बनाते हैं, जो कटाव निरोधक
अभी फ्लड फाइटिंग का काम होगा।
जी।
काम होता है।
अक्टूबर तक फ्लड फाइटिंग का पीरियड है।
फ्लड फाइटिंग में भी सर काफ़ी अनियमितता देखने को मिल रही है सर। यहाँ पर जो बोरियों में मिट्टी भरी जा रही है जबकि बालू भरना है
आप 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 नहीं भैया एक मिनट, आप जो फ्लड फाइटिंग का काम कर रहे हैं उस दिन उस दिन एस डी ओ साहब आए थे वहाँ उस ठोकर पे जो कटाव लगा वहाँ पे एस डी ओ साहब आए थे, बोले कि वहाँ पे बिहार गवर्नमेंट ने वो बोल्डर बंद कर दिया है,
सर, उसमें क्या है क्वालिटी पर बात करिए ना।
ना वो ठीक है।
वो अधि, अधिकार नहीं दे रहा है गिराने के लिए।
क्वालिटी की जहाँ तक बात आप
जी
हाँ बताइए सर।
पूछ रहे हैं, क्वालिटी के लिए विभाग से समय समय पर जो है वो आती है और चेक करती है।
जी जी हम्म अभी तो बोरियों में मिट्टी देखी जा रही है सर।
ऐसा नहीं है क्या?
हाँ सौ में सौ है सर, सौ में सौ रहा।
हाँ, बोरियों में मिट्टी नहीं, हम लोगों ने हम
चलिए आपको नीचे आइए,
अरे भाई आप अभी नहीं,
लोगों अरे रुकिए ना भाई, अरे गजब आप आप हमको काम
आइए आपको नीचे दिखा रहे हैं हम।
आप बंद आप बंद
करने दीजिए ना भाई।
हाँ तो बताए, बात कीजिए आप।
कीजिए, आप बंद कर लीजिए। इनको पहले पूछ लेने दीजिए, उसके बाद आप हमसे पूछिए।
हाँ, इनको जो पूछना है पूछ।
सौभाग्य और सम्मान का दिवस या स्वतंत्रता दिवस के शुभ अवसर पर आप सभी राष्ट्रभक्तों को मेरा प्यार भरा नमस्कार। मैं दिनेश अग्रवाल दंडवत करता हूं उन महान क्रांतिवीरों को जिन्होंने अपना सर्वस्व अर्पण करके हमें आजाद भारत दिया। अपनी भावनाओं को व्यक्त करते हुए कहूंगा, जीव में राष्ट्र के हित में जब तक श्वास बाकी है, जीव में राष्ट्र के हित में जब तक श्वास बाकी है, बनु शेखर भगत बिस्मिल यही अभिलाष बाकी है। जय हिंद, वंदे मातरम।
इस स्वतंत्र दिवस पे Patna News चौबीस की सारी टीम की तरफ से हमारे सारे व्यूअर्स को ढेर सारी शुभकामनाएं।
आप सभी दर्शकों को Patna News चौबीस live channel की ओर से पंद्रह अगस्त स्वतंत्रता दिवस की हार्दिक बधाई। जय हिंद।
आप सभी दर्शकों को Patna News चौबीस live channel की ओर से पंद्रह अगस्त स्वतंत्रता दिवस की ढेर सारी शुभकामनाएं। जय हिंद।